हेलो दोस्तों, ये देखिए फाइनली मेरा Group d का जो joining letter है वो आ चुका है। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर मोहर लगी हुई है और यहाँ पर मेरा नाम और मेरा जो पता है वो है। चलिए इसके मैं, मैं इसके अंदर दिखाता हूँ आपको क्या क्या है इसके अंदर। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर <clears throat> लिखा हुआ है साउथ सेंट्रल रेलवे। जो मेरा जोन था वो था सिकंदराबाद, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं offer serial number, rank, roll number है और ये पता है जहाँ से ये आया है। और ये देखिए यहाँ पर डेट डली हुई है बीस आठ दो हज़ार उन्नीस, ये इस डेट को वहाँ से भेजा गया था। देखिए ये जो है वो है अपॉइंटमेंट लेटर। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट, ठीक है। अब ये देखिए ये इस अपॉइंटमेंट लेटर पे कुछ शर्त लिखी हुई हैं, ठीक है। देखिए इस पर पहली शर्त लिखी हुई है कि you should be found fit in A two and below medical classification, यानी आपको मेडिकल में आपको फिट होना चाहिए। इसी तरह दूसरी शर्त लिखी हुई है verification of your original certificates of caste, date of birth, educational qualification E T C, यानी आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब ओरिजिनल होना चाहिए, ठीक है। इसी तरह you should be prepare to work anywhere on Secunderabad division of South Central Railway, यानी आपको सिकंदराबाद डिवीज़न में कहीं पर भी काम करने को भेजा जा सकता है। इसी तरह चौथा लिखा हुआ है verification of your character and antecedents, ठीक है, यानी आपका जो कैरेक्टर है वो सही होना चाहिए। इसी तरह पांचवा लिखा हुआ है your appointment will be purely temporary, your service will be terminated without assigning an reason with within fourteen days notice, यानी आपको जो समय दिया हुआ है जिस दिन वहाँ पर पहुँचने का, और अगर आप वहाँ पर नहीं पहुँचते हैं और उसके बाद चौदह दिन के अंदर भी नहीं पहुँचते हैं और कोई कारण नहीं बताते कि आप क्यों नहीं आए हैं, तो आपका जो सिलेक्शन है वो रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। इसी तरह और भी काफ़ी लिखी हुई हैं शर्तें जो आपको मानना पड़ेंगी, तभी आपको वहाँ पर जाना होगा। देखिए अठारहवें नंबर पर लिखा हुआ है if the above conditional condition are acceptable you should report to this office on, देखिए यहाँ पर डेट रही है सत्रह नौ दो हज़ार उन्नीस और कितने बजे, साढ़े नौ बजे, ठीक है, साढ़े नौ बजे। From the date of receipt of this letter with all the original certificate of age, caste certif-, caste educational qualification E T C and their true copies duly attested by a gazetted officer for verification and record. इसमें लिखा हुआ है कि अगर आपको जो ऊपर दी हुई शर्तें सारी मंजूर हैं तब आप अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स और उनकी कॉपी और उनको गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट कराकर आपको सत्रह नौ दो हज़ार उन्नीस को साढ़े नौ बजे वहाँ पर पहुँचना होगा। ठीक है, इसी तरह इसमें ये लिखा हुआ है। और जो भी आपके देखिए जो भी आपके डॉक्यूमेंट हैं सब डॉक्यूमेंट गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट होना चाहिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है please submit two sets xerox copies of PAN card, Aadhaar card and educational qualification certificates duly attested by gazetted officer. तो इसके साथ कुछ फॉर्म्स हैं, चलिए देखते हैं कौन-कौन से फॉर्म्स हैं। देखिए इसमें फॉर्म्स दिया हुआ है certificate of character for group D service. ठीक है, इसको अटेस्ट करवाना है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये करवाना है कॉलेज के प्रिंसिपल से। ठीक है, और जो नीचे दिया हुआ है ये करवाना है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या जो है एसडीएम होता है उससे करवाना है। इन दोनों में से किसी का साइन करवाना है। और देखिए अगला है, ये फॉर्म दिया हुआ है proforma of proforma for appointment in railway service group D, two character certificate to be submitted by the candidate. एक ये फॉर्म है, इसको भी अटेस्ट करवाना है। और इसी तरह का दूसरा भी फॉर्म है, उसे भी अटेस्ट करवाना है। और देखिए यहाँ पर फ़ोटो भी चिपकाना है, फ़ोटो को भी अटेस्टेड करवाना है, उस पर भी साइन करवाना है गजेटेड ऑफिसर से। तो देखिए दूसरा और अगला देखिए इस पर लिखा हुआ है identity certificate for appointment in railway service. ठीक है, इसी तरह आप देख सकते हैं एक और है, यहाँ पर लिखा हुआ है डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, ये भी अटेस्ट करवाना है। और देखिए अगला दिया हुआ है डिक्लेरेशन फॉर्म है जो खुद भरना होगा और यहाँ पर खुद साइन करना होगा। देखिए अगला क्या है, अगला है कास्ट सर्टिफिकेट का है। ठीक है, एस सी ओ बी सी इनके लिए कास्ट सर्टिफिकेट है जो आपको बनवाना पड़ेगा या बना हुआ है तो नहीं बनवाना है। तो देखिए दोस्तों अभी मुझे इन सबको अटेस्ट करवाना है और उसके बाद सत्रह तारीख को साढ़े नौ बजे वहाँ पर पहुँचना है। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसा लगा हमें comment box में ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और मैं अगला वीडियो बनाऊंगा कि आपको रेलवे ग्रुप डी की तैयारी कैसे करनी है, क्या-क्या पढ़ना है और कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी है ताकि आपका पेपर निकल जाए। तो दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब मैं अपना अगला वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।